नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा नोटिफिकेशन निकाला गया था पुलिस कांस्टेबल का, जिसमें पोस्ट निकाली गई थी साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर यह भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया था। और जो इसके ऑनलाइन फॉर्म थे वो सत्ताईस दिसंबर से भरने स्टार्ट हुए थे और जो इसकी लास्ट डेट थी वो सोलह जनवरी रखी गई थी, जो कि आज ही है इसकी ला, लास्ट डेट। अगर आपने फॉर्म फिलअप नहीं किया है अभी भी तो आज लास्ट डेट है, रात के ग्यारह बजे तक आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अभी कुछ देर पहले एक यूपी पुलिस यूपी पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस डाला गया है, ये वही नोटिस है जो हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है। हम डिटेल से जान लेंगे कि क्या फॉर्म की लास्ट डेट बढ़ाई गई है, क्या फिर एग्ज़ाम डेट पे इसका कोई असर पड़ सकता है, एग्ज़ाम डेट को भी आगे बढ़ाया जा सकता है या नहीं, या फिर अठारह फरवरी को ही आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो ये संपूर्ण डिस्कस हम करने वाले हैं इसमें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले ये देख लीजिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ उत्तर प्रदेश के द्वारा ये नोटिस जारी किया गया है। आगे हम यहाँ पे देख लेंगे। तो ये देख लीजिएगा, उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षित नागरिक नागरिक पुलिस पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि को विस्तारित किए जाने के लिए सूचना विषयक। तो ये किसके बारे में नोटिस दिया गया है, जो आप शुल्क जमा करेंगे, मतलब जो फीस कटवाएंगे या फिर जो एडिट आपने कोई गलती कर दी है फ़ोन में फॉर्म में, उसको ठीक करने के लिए ये तिथि बढ़ाई गई है, उसके बारे में ये नोटिस दिया गया है। आइए हम आगे देख लेते हैं क्या कुछ इसके अंदर बताया गया है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षित नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस के अंतर्गत समसंख्यक विज्ञप्ति दिनांक तेईस बारह दो हज़ार तेईस के माध्यम से दिनांक सत्ताईस फरवरी सत्ताईस दिसंबर से सोलह जनवरी तक आवेदन पत्र आमंत्रित करने हुए शुल्क समायोजन आवेदन में संशोधित किए जाने की अंतिम तिथि अठारह जनवरी निर्धारित की गई थी। तो ये यहाँ पे बताया गया है कि उत्तर प्रदेश के द्वारा उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया था तेईस दिसंबर को। उसके बाद जो सत्ताईस दिसंबर से इसके online form fill up start हो गए थे और जो लास्ट डेट थी वो सोलह जनवरी थी, जो कि आज ही है सोलह जनवरी। तो इसकी जो फीस सबमिट करने की डेट थी वो अठारह जनवरी निर्धारित की गई थी। जो फीस सबमिट, जैसे कि आज आप फॉर्म फिलअप कर देंगे तो फ़ीस आप दो दिन यानी कि अठारह जनवरी तक कटवा सकते थे, बट अब इसमें कुछ चेंजेस कर दिए गए हैं। आइए देख लेते हैं क्या चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पे देख लीजिएगा, अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि अंतिम तिथि पर भुगतान करने एवं प्रमाण पत्र डिजी लॉकर मैनुअल अपलोड किए जाने हेतु अभ्यर्थियों के अधिक संख्या संभावित होने की दृष्टि शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि को विस्तारित करते हुए इसे दैनिक दिनांक सत्रह जनवरी से लेके बीस जनवरी तक निर्धारित किए जाने का निर्णय लिया गया है। तो अब आप जो फॉर्म में गलती हो गई आपसे, या फिर आपका पेमेंट अभी आपसे नहीं हो पाया या फीस आप नहीं कटवा पाए हैं, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब आप बीस जनवरी तक कर पाएंगे अपनी पेमेंट। चार दिन और आपको एक्स्ट्रा दिए गए हैं। अगर आपने अभी भी फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो प्लीज़ आप अभी रात को फॉर्म फिलअप कर लीजिए, रात तक। उसके बाद मौका नहीं दिया जाएगा, शायद लास्ट डेट एक्सटेंड ना हो फॉर्म फिलअप की। फ़ीस आप कटवा सकते हैं चार दिन तक, बीस जनवरी तक आप अपनी फ़ीस कटवा सकते हैं।
आगे देख लेते हैं तीसरे पॉइंट में क्या कहा गया। अतः अभ्यर्थी अभ्यर्थीगण उपरोक्त अनुसार दिनांक सत्रह जनवरी से लेकर बीस जनवरी तक शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन तथा जिन अभ्यर्थियों द्वारा अभिलेख डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड नहीं कर पाए हैं वह डिजी लॉकर के माध्यम से अभिलेख अपलोड कर सकते हैं। तो ये बताया गया है कि भाई डिजी लॉकर के माध्यम से ही आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। यहाँ पे इन्होंने ये स्पष्ट बता दिया गया है, तो प्लीज़ आप अपना चेक कर लीजिएगा, डिजी लॉकर से ही आप अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कीजिएगा। यहाँ ये सख्त इन्होंने बताया गया है। आगे हम देख लेते हैं नंबर फोर में देख लीजिएगा, यह सूचना अभ्यर्थियों के सूचनार्थ प्रकाशित की जा रही है। अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि वे अग्रेतर महत्वपूर्ण निर्देश हेतु उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की वेबसाइट, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के माध्यम पर इसी के ऊपर जाकर आपको अपनी पेमेंट और एडिट जो भी फॉर्म गलती हो गई है वो ठीक करनी है का अवलोकन करते रहें। यह भी सूचित किया जाता है कि अभ्यर्थियों के परीक्षा संबंधी समस्त सूचना वेबसाइट के माध्यम से ही प्रदत्त की जाएगी। तो ये नोटिस था जो हमने डिस्कस कर लिया है। इसमें मोटा मोटा ये बताया गया है कि जो आपका एडिट फॉर्म था या फिर फीस कटवाने की डेट थी वो पहले अट्ठारह जनवरी तक निर्धारित की गई थी, बट अब फॉर्म ज़्यादा को देखते हुए मतलब कैंडिडेट ज़्यादा हो गए होंगे और कईयों की फ़ीस नहीं कट पाई है, तो शायद वेबसाइट की भी प्रॉब्लम होगी, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए अब इस अठारह जनवरी की तिथि को बढ़ाकर बीस जनवरी कर दी गई है। तो बीस जनवरी तक आप अपने फॉर्म में एडिट कर पाएंगे, अगर कोई गलती आपने की है तो उसको ठीक कर पाएंगे, और फीस जो कटवानी है, जो फीस आपको पेमेंट करनी है वो अब आप बीस जनवरी तक कटवा पाएंगे। तो इसको सीरियस लीजिएगा। अगर किसी बच्चे ने फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो वो प्लीज़ आज रात तक फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा और बीस जनवरी तक आप अपनी फ़ीस कटवा सकते हैं। ये बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है यूपी पुलिस के अंदर कांस्टेबल लगने की, क्योंकि साठ हज़ार प्लस इसके अंदर पोस्ट निकाली गई है, काफ़ी बड़ी संख्या में ये पोस्ट आई है और अट्ठारह फरवरी को इसका एग्ज़ाम निर्धारित किया गया है और अट्ठारह फरवरी को ही आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो बिल्कुल भी हल्के में मत ले, एक महीना है आपके पास, आराम से तैयारी करें, बिल्कुल रिलैक्स होकर तैयारी करें, कोई जल्दबाजी ना करें, आराम से तैयारी की जा सकती है। इसी के मद्देनज़र हम एक यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए जीके जीएस की क्विज स्टार्ट करने जा रहे हैं। दो या तीन दिन में पूरा एक महीना आपको करवाया जाएगा। अट्ठारह अठारह फरवरी अठारह फरवरी तक आपको जीके जीएस की क्लास दी जाएगी। लगभग तीस दिन आपको ये क्लास दी जाएगी। तीस दिन में तीस टॉपिक कंप्लीट कर दिए जाएंगे। डेफिनेटली आपको डायरेक्ट यहाँ से इस क्विज से आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो ये क्विज ज़रूर अटैम्प्ट करके करके जाएं। दो या तीन दिन में हम इस क्विज को स्टार्ट कर देंगे और आप प्लीज़ अपनी तैयारी जारी रखें। बिल्कुल भी मन में ये डाउट मत लाएँ कि एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ सकती है या नहीं बढ़ सकती। तो मेरा ये मानना है आप बिल्कुल ऐसा मत सोचिए, क्योंकि एग्ज़ाम डेट नहीं बढ़ेगी। अट्ठारह फरवरी को ही आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा और इसी को मद्देनज़र रखते हुए आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को भी टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहें। यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ वहाँ पर बताया जाता है। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।